Class 10th science NCERT के प्रश्न के कुछ आंसर्स देखते हैं हम। चैप्टर 8 में जीव जनन कैसे करते हैं, इसमें आज हम एक महत्वपूर्ण प्रश्न देखेंगे। प्रश्न है कि DNA प्रतिकृति का प्रजनन में क्या महत्व है। यह प्रश्न एक तरीके से और हमारी पुस्तक में दिया है कि DNA की प्रतिकृति बनाना जनन के लिए आवश्यक क्यों है। इन दोनों ही प्रश्नों का जो उत्तर है वो आपको एक ही लिखना है। कुल मिला के ये DNA का इम्पोर्टेंस है, जो रिप्रोडक्शन में इसका जो इम्पोर्टेंस है उसको बताना है। मतलब जो DNA कॉपिंग होती है उसका प्रजनन में क्या महत्व है, हमें ये बताना है। तो सबसे जो महत्वपूर्ण बात यह है कि जो प्रजनन की जो मूल घटना DNA की प्रतिकृति बनना है। मतलब DNA हम फुल फॉर्म उसका जानते हैं, डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक अम्ल। तो जो प्रजनन की मूल घटना वो DNA की प्रतिकृति बनना है। प्रजनन में एक कोशिका द्वारा DNA की प्रतिकृति या कॉपी का निर्माण होता है। अब इसके अगर महत्व को बिंदुओं के रूप में आप लिखना चाहें, वैसे तो यह महत्व प्रारंभ ही हो गया है कि प्रजनन की जो मूल घटना है वो DNA की प्रतिकृति का बनना है, लेकिन फिर भी इसके प्रतिकरण का महत्व अगर हम दें तो दो महत्वपूर्ण बिंदु आप इसके एग्जाम में लिख सकते हैं कि किसी जीव के अनुवांशिक गुणों को अगली पीढ़ी तक पहुंचाने के लिए, ये सबसे महत्वपूर्ण है। हम जानते हैं कि कोशिका के जो केंद्रक में पाए जाने वाले गुणसूत्र के DNA के अणुओं में अनुवांशिक गुणों का संदेश होता है, जो जनक से कहाँ जाते हैं, संतति तक जाते हैं। तो बहुत सरल शब्दों में आप लिख सकते हैं किसी जीव के अनुवांशिक गुणों को अगली पीढ़ी तक पहुंचाने के लिए। और दूसरा बहुत सरल तरीके से आप लिख सकते हैं कि जीवों में गुणसूत्रों की संख्या एवं आनुवांशिक संरचना को बनाए रखने के लिए। तो इतना लिख देना आपके लिए पर्याप्त होगा। अगर आप इसके बाद भी और लिखना चाहें तो इसमें आप दो बिंदुओं को और शामिल कर सकते हैं कि जो जीवों के शारीरिक अभिकल्प या बॉडी डिजाइन का ब्लूप्रिंट तैयार करने में, और मोटे तौर पर हालांकि ये बिंदु भी इसमें ऊपर शामिल हो गए हैं। होता क्या है कि जो कोशिका के केंद्रक के DNA में प्रोटीन संश्लेषण हेतु जो सूचना निहित होती है और जिसके शारीरिक अभिकल्प का ब्लूप्रिंट तैयार करने, जिससे शारीरिक अभिकल्प या बॉडी डिजाइन का ब्लूप्रिंट तैयार करने में मदद मिलती है। और साथ ही जो DNA प्रतिकृति में जो विभिन्नताएं उत्पन्न होती है वो जैव विकास का क्या होती है, आधार भी बनती है। तो DNA प्रतिकरण या DNA कॉपिंग का जो इंपॉर्टेंस या महत्व है उसमें आप ये दो बिंदु लिख दीजिए, ऊपर दो पंक्तियां लिख दीजिए तो पर्याप्त होगा। कोई विद्यार्थी अगर ज़्यादा इसमें लिखना चाहे तो ये पंक्तियां लिखने के बाद ये चार बिंदु लिख दें। धन्यवाद।